Hello everyone, welcome to Breaktime Classes. इस वीडियो में दिसंबर के जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर है वो सभी डिस्कस करेंगे, जो आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट होंगे, खास करके UPPCS, RO/ARO, VDO वगैरह के लिए ये सभी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। UPPCS का पेड ग्रुप ज्वाइन करने के लिए आप 7355459135 पे whatsapp करके पूरी डिटेल ले सकते हैं, जिसमें आपको एक्सप्लेन टेस्ट सीरीज़ के साथ जो भी शॉर्ट नोट वगैरह हैं या फिर हैंड रिटन नोट्स हैं वो सब आपको प्रोवाइड कर दिए जाएंगे करंट अफेयर वगैरह के साथ। इसके अलावा क्विजेज वगैरह भी उसमें आपको दे दिए जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला है यहाँ पर भारत अमेरिका के बीच में संयुक्त सैन्य अभ्यास, जिसका नाम है युद्ध अभ्यास इसे कहा जाता है, जो कि भारत और अमेरिका के बीच में आयोजित होता है। इसका ये कौन सा संस्करण था? तो इसका ये 18वां संस्करण था। युद्ध अभ्यास का ये 18वां संस्करण था, जिसका आयोजन कहाँ पे किया गया? तो उत्तराखंड में इसका आयोजन किया गया है, इंडिया में इसका आयोजन किया गया है, याद रखिएगा उत्तराखंड में। नेक्स्ट बात करेंगे, विश्व बैंक की एक रिपोर्ट आई जिसका नाम है migration and development brief report. इसके अनुसार 2022-23 में जो हमारा एक्सपेक्टेड रेमिटेंस फ्लो होगा, जो हमारा जो जितने लोग माइग्रेट करके जाते हैं वो इंडिया में जो पैसा भेजते हैं, रेमिटेंस फ्लो जो होता है हमारे यहाँ, वो लगभग कितना रहेगा? तो ये रहेगा 100 मिलियन अमेरिकी डॉलर। नेक्स्ट बात करते हैं, ये किसकी रिपोर्ट थी? तो ये विश्व बैंक की रिपोर्ट थी, migration and development brief. Next बात करेंगे, भारत और किस देश के बीच में आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौता किया गया है, दिसंबर में अभी लागू हुआ है। इसका यहाँ पे इंग्लिश में बोलते हैं इसको economic cooperation and trade agreement, short form में ECTA। और ये किसके बीच लागू हुआ है? तो भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच आर्थिक सहयोग और व्यापार समझौता हुआ है। भारत का पहला निजी लॉन्च पैड को लॉन्च किया गया है और ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो चेन्नई बेस्ड एक कंपनी है जिसका नाम है अंतरिक्ष तकनीकी स्टार्टअप अग्निकुल कॉस्मॉस। अग्निकुल कॉस्मॉस के द्वारा इसे लॉन्च किया गया है, जो कि कहाँ की है? चेन्नई की है ये। तो भारत का ये पहला निजी लॉन्च पैड है। नेक्स्ट बात करेंगे WHO के अकॉर्डिंग इन्होंने घोषणा की है कि मंकी पॉक्स का नाम अब चेंज कर दिया जाएगा। मंकी पॉक्स का नाम अब क्या होगा? तो एम पॉक्स होगा। अभी तक समझा जाता था कि मंकी पॉक्स मंकियों से मतलब बंदरों से फैला है, लेकिन अभी ये घोषणा की गई है कि मंकी पॉक्स ये ज़रूरी नहीं कि बंदरों से फैला होगा, तो एम पॉक्स अब इसका नाम कर दिया गया है। नेक्स्ट बात करेंगे, विश्व एड्स दिवस को पहली बार 1988 में मनाया गया था। 2022 में इसकी थीम क्या थी, इस बार इसकी थीम क्या थी? तो रॉक द रिबन इसकी थीम थी विश्व एड्स दिवस की, जो कि 1 दिसंबर को मनाया जाता है। 1 दिसंबर को प्रतिवर्ष बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स यानी बीएसएफ का रेजिंग डे मनाया जाता है। तो बीएसएफ दिवस होता है 1 दिसंबर को। बीएसएफ की स्थापना कब हुई थी? तो 1 दिसंबर 1965 में हुई थी। इसका आदर्श वाक्य भी पूछ लिया जाता है, तो इसका आदर्श वाक्य क्या है? जीवन पर्यंत कर्तव्य। जीवन पर्यंत कर्तव्य जो है बीएसएफ का आदर्श वाक्य है। टाटा सन्स और सिंगापुर एयरलाइंस ने एक दूसरे के साथ साझेदारी की है और ये साझेदारी किस लिए हुई है, ये सहमति किस लिए व्यक्त की गई है? तो एयर इंडिया और विस्तारा को एक में मर्ज किया जाएगा, इसीलिए टाटा सन्स ने और सिंगापुर एयरलाइंस ने आपस में सहमति व्यक्त की है। नेक्स्ट बात करेंगे, और ये जो दोनों मिलके बनेंगी ये भारत की दूसरी सबसे बड़ी एयरलाइन बन जाएगी। ग्लोबल टेक्नोलॉजी समिट का भी 7वां संस्करण आयोजित किया गया 29 नवंबर से 1 दिसंबर के बीच में। तो इसका आयोजन कहाँ पे किया गया है? नई दिल्ली में इसका आयोजन हुआ है। इसकी थीम क्या थी? ग्लोबल टेक्नोलॉजी समिट की थीम थी geopolitics of technology. Geopolitics of technology global technology summit की थीम थी, जो कि इसका 7वां संस्करण था।
कौन सी संस्था एडवांस्ड लाइट हेलीकॉप्टर, जिसका शॉर्ट फॉर्म होता है A L H M K three squadron, पूरा नाम नहीं याद रखना, इतना याद रखिएगा, एडवांस्ड लाइट हेलीकॉप्टर कौन बनाता है, तो इसको एच ए एल के द्वारा, एच एल कंपनी के द्वारा इसको बनाया जाता है। नेक्स्ट बात करेंगे, हाल ही में इंडिया मदर ऑफ डेमोक्रेसी इस पर इस पुस्तक का विमोचन किया गया है, तो इसका विमोचन किसने किया है, तो धर्मेंद्र प्रधान ने किया है, जो कि हमारे शिक्षा मंत्री भी हैं। नेक्स्ट बात करेंगे, प्रतिवर्ष 3 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग दिवस मनाया जाता है। इस बार इसका थीम क्या रहा था, 2022 का थीम क्या रहा था, तो इसका थीम रहा था transformative solution for inclusive development, the role of innovation in fuelling an accessible and equitable world. तो ये इतना लंबा इसका थीम था, इतना याद रखिएगा कि transformative solution for inclusive development. और ये किस दिन मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग दिवस, तो 3 दिसंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट बात करेंगे, भारत का कौन सा आईआईटी और ऑस्ट्रेलियाई विश्वविद्यालय ने आपस में मिलकर एसडीजी के जो लक्ष्य हैं, 17 लक्ष्य हैं, जो कि 2030 तक हमें कंप्लीट करना है, उसके लिए साथ में मिलकर ऑस्ट्रेलिया भारत ऊर्जा केंद्र शुरू करने के लिए सहयोग कर रहा है। तो भारत का कौन सा आईआईटी है, तो आईआईटी मद्रास। आईआईटी मद्रास और ऑस्ट्रेलिया विश्वविद्यालय जो है मिलकर काम करेंगे एसडीजी के लिए। नेक्स्ट बात करते हैं, किस देश की स्पेस एजेंसी ने घोषणा की है कि उसने अपने इक्विलेस अंतरिक्ष यान को चलाने के लिए सफलतापूर्वक भाप का भाप का उपयोग किया, स्टीम का यूज करके अपना जो है अंतरिक्ष यान उन्होंने चलाया है। तो ये कौन सी स्पेस एजेंसी है, जाक्सा, जो कि जापान की स्पेस एजेंसी है। नेक्स्ट बात करेंगे, कुरुक्षेत्र में गीता महोत्सव का आयोजन किया गया था। इस अवसर पर किसने जो है हरियाणा राज्य परिवहन निगम के लिए ओपन लूप टिकटिंग सिस्टम को लॉन्च किया है, तो हमारी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने open loop ticketing system Haryana राज्य परिवहन के लिए लॉन्च किया है गीता महोत्सव में जाकर, जिसमें जो है ऑनलाइन अपना टिकट वगैरह निकाल सकते हैं बसों वगैरह के लिए। नेक्स्ट बात करेंगे, प्रतिवर्ष 5 दिसंबर को विश्व मृदा दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसको मनाने की शुरुआत कब से की गई थी, तो 2014 से ही विश्व मृदा दिवस मनाया जाता है हर साल 5 दिसंबर को। नेक्स्ट है यहाँ पर, हर साल भारतीय नौसेना दिवस 4 दिसंबर को मनाया जाता है। ये किस उपलक्ष्य में मनाया जाता है भारतीय नौसेना दिवस, तो ये मनाया जाता है ऑपरेशन ट्राइडेंट के उपलक्ष्य में, जो कि कराची हार्बर पर हमला करने के लिए 1971 के भारत पाकिस्तान युद्ध के दौरान भारतीय नौसेना के द्वारा ये ऑपरेशन किया गया था, ऑपरेशन ट्राइडेंट। इसीलिए भारतीय नौसेना दिवस को 4 दिसंबर को मनाते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे, ग्लोबल वेज रिपोर्ट आई है 2022-23 के लिए, तो ये किसने, इसके द्वारा ये लॉन्च की गई है, तो आईएलओ के द्वारा, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के द्वारा इसे लॉन्च किया गया है। ये आईएलओ का मुख्यालय कहाँ पे है, तो ये जिनेवा में है। नेक्स्ट बात करेंगे, हाल ही में खबरों में रहा सेमेरू ज्वालामुखी, जहाँ पे ज्वालामुखी उद्गार हुआ था, ये कहाँ पर स्थित है, तो जावा में स्थित है, जावा द्वीप पर स्थित है, इंडोनेशिया में। राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, तो इनका नाम है राजीव लक्ष्मण करंदीकर। राजीव लक्ष्मण करंदीकर जो है नए अध्यक्ष बने हैं राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग के। किस देश ने बी ट्वेंटी वन नाम का अपना नवीनतम परमाणु स्टेल्थ बॉम्बर एयरक्राफ्ट लॉन्च किया है, तो बी ट्वेंटी वन किससे संबंधित है, तो ये अमेरिका से संबंधित है।
नेक्स्ट बात करेंगे टाइम मैगजीन द्वारा 2022 पर्सन ऑफ द ईयर किसे चुना गया है? तो यूक्रेन के जो राष्ट्रपति हैं वोलोदिमीर जेलेंस्की को ये चुना गया है टाइम मैगजीन के द्वारा person of the year. World Bank India development update के अनुसार भारत के लिए 2022-23 के लिए सकल घरेलू उत्पाद का पूर्वानुमान कितना लगाया गया है? तो ये लगाया गया है 6.9 परसेंट। पहले ये 6.5 था, इसको बढ़ा के 6.9 परसेंट किया गया है। नेक्स्ट बात करेंगे दिसंबर 2022 में मौद्रिक नीति समिति मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी जो है उसने रेपो दर क्या निर्धारित की है? तो 6.25 परसेंट जो है रेपो रेट निर्धारित की गई है। रेपो रेट क्या होता है? तो जिस दर पर जो रिजर्व बैंक होता है बाकी बैंकों को ऋण प्रदान करता है जिस ब्याज दर पर, उसी को रेपो रेट कहते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर कौन सा चक्रवात हाल ही में दक्षिणी राज्यों के तटों को पार करते हुए बंगाल की खाड़ी के ऊपर जो है निर्मित हुआ? तो इसका नाम क्या है चक्रवात का? तो मांडोस चक्रवात, जो कि बंगाल की खाड़ी में निर्मित हुआ है। सीधा सीधा ये क्वेश्चन आ सकता है कि अरब सागर में या बंगाल की खाड़ी में बना है, तो ये बंगाल की खाड़ी में बना है। वाई के अलग जो जिनका नाम आपने सुना होगा, जो गरीबी की जो कैलोरी के आधार पर इन्होंने गणना की थी, कैलोरी के आधार पर गरीबी को निर्धारित किया था, इनका हाल ही में निधन हो गया। ये किस पेशे से संबंधित थे? तो ये अर्थशास्त्री थे, काफ़ी अनुभवी अर्थशास्त्री थे वाई के अलग। बारहवें विश्व हिंदी सम्मेलन का मेजबान कंट्री कौन सा रहेगा? तो ये फिजी रहेगा। इसका थीम क्या है? तो हिंदी पारंपरिक ज्ञान से कृत्रिम बुद्धिमत्ता तक। हिंदी पारंपरिक ज्ञान से कृत्रिम बुद्धिमत्ता तक, ये कौन सा सम्मेलन है? बारहवां सम्मेलन है विश्व हिंदी सम्मेलन, और ये फिजी में आयोजित होगा। नेक्स्ट बात करेंगे, विश्व बैंक ने हाल ही में किस देश को पर्यावरण प्रबंधन को मजबूत करने के लिए 250 मिलियन अमेरिकी डॉलर के वित्त पोषण को मंजूरी दी है? तो विश्व बैंक किसको 250 मिलियन अमेरिकी डॉलर देगा? तो ये बांग्लादेश को देगा। किस लिए? तो पर्यावरण प्रबंधन के लिए। नेक्स्ट है, फोर्ब्स की 2022 की दुनिया की सबसे जो सौ सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची है उसमें शीर्ष स्थान पहले नंबर पर कौन है? तो यूरोपीय आयोग की अध्यक्ष उर्सुला वॉन डेर लियन जो है ये पहले नंबर पर है। इसके अलावा भारत की भी छह महिलाएं इसमें शामिल हैं जिनका नाम याद रखना है। पहले तो है वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण, इसके अलावा बायोकॉन की कार्यकारी अध्यक्ष किरण मजूमदार शॉ, इसके अलावा नायका की जो नायका एक जो कॉस्मेटिक वाला ऐप होता है नायका, उसकी संस्थापक फाल्गुनी नायर, इसके अलावा एच सी एल टेक की अध्यक्ष रोशनी नादार मल्होत्रा, इसके अलावा सेबी की अध्यक्ष माधवी पुरी बुच जो कि पहली महिला अध्यक्ष बनी है सेबी की, इसके अलावा भारतीय इस्पात प्राधिकरण की अध्यक्ष सोमा मंडल भी इसकी जो है हंड्रेड वाली सूची में शामिल है फोर्ब्स की सूची में। नेक्स्ट बात करेंगे, छह महिलाएं हो गई टोटल यहाँ पर। किस संस्था ने climate investment opportunity in India's cooling sector report जो है शीर्षक से ये रिपोर्ट लॉन्च की है? तो विश्व बैंक ने ये रिपोर्ट लॉन्च की है, climate investment opportunities in India's cooling sector. Next है यहाँ पर एक सामान्य जीवाणु संक्रमण जिसका नाम है स्ट्रेप ए से कम से कम छह बच्चों की मृत्यु हो गई, यहाँ पे मौत हो गई है। तो कहाँ पे ये स्ट्रेप वन से मौत हुई है? तो ब्रिटेन में हुई है।
नेक्स्ट है, किस संस्था ने preventing injuries and violence and overview शीर्षक से रिपोर्ट जारी की है? तो डब्ल्यू एच ओ के द्वारा, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा ये रिपोर्ट जारी की गई है। हाल ही में खबरों में रहा तुंगा, तुंगारेश्वर वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो ये महाराष्ट्र में स्थित है, जिसको पर्यावरणविद जो है इसको संरक्षण की इसके बात कर रहे थे, तो ये महाराष्ट्र में स्थित है, इसलिए चर्चा में रहा था। आर्टन कैपिटल पासपोर्ट इंडेक्स, कई तरह की पासपोर्ट इंडेक्स जारी होते हैं, हेनले आर्टन, तो ये आर्टन पासपोर्ट इंडेक्स है। इसमें भारत की रैंक क्या रही थी? तो 87 भारत की रैंक रही थी। पहला नंबर किसका रहा था? तो ये यूएई का यहाँ पे पहला नंबर था आर्टन कैपिटल पासपोर्ट इंडेक्स में। नेक्स्ट है, 12 दिसंबर को गूगल ने मारिया टेल्स को एक डूडल बनाया था इनको सम्मानित करने के लिए। तो ये कौन थी? तो मारिया टेल्स जो हैं ये हंगरी की वैज्ञानिक थी, बहुत प्रसिद्ध वैज्ञानिक थी, सौर ऊर्जा की अग्रदूत थी। इसके अलावा इन्हें सन क्वीन भी कहा जाता है। तो सन क्वीन नाम से कौन फेमस है? तो मारिया टेल्स। नेक्स्ट बात करेंगे, अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस यानी इंटरनेशनल माउंटेन डे किस दिन मनाया जाता है? तो 11 दिसंबर को मनाया जाता है। इस बार इसकी थीम क्या थी 2022 की? तो women move mountains, women move mountains जो है 11 दिसंबर पर्वत दिवस की थीम थी। आरबीआई ने किस देश के मौद्रिक प्राधिकरण के साथ मुद्रा विनिमय यानी करेंसी जो स्वैप एग्रीमेंट होता है उसके लिए हस्ताक्षर किया है? तो भारत ने ये मालदीव के साथ किया है। भारत और मालदीव ने करेंसी स्वैप एग्रीमेंट पर हस्ताक्षर किए। दीना बोनुपार्टो को हाल ही में किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में चुना गया? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किसी भी देश में अगर पहली महिला राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री बनती है तो उनसे क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है UPPCS वगैरह में। तो ये जो है पेरू की राष्ट्रपति बनी है पहली महिला राष्ट्रपति दीना बोनुपार्ट। नेक्स्ट नेक्स्ट है यहाँ पर, कौन सा केंद्रीय मंत्रालय बुनियादी ढांचे को बढ़ावा देने के लिए भारत का पहला जमानत बॉन्ड बीमा उत्पाद लॉन्च यानी श्योरिटी बॉन्ड इंश्योरेंस प्रोडक्ट करने जारी करने जा रहा है अपना? तो ये जो है सड़क परिवहन और राजमार्ग राजमार्ग मंत्रालय इसको जारी करेगा, बॉन्ड को जारी करेगा, जिसके मिनिस्टर कौन है? नितिन गडकरी। नेक्स्ट बात करेंगे, किस संस्था ने चेन्नई मेट्रो रेल नेटवर्क के विस्तार के लिए 780 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है? तो चेन्नई मेट्रो के लिए कौन ऋण दे रहा है? तो एडीबी के द्वारा, एशियन डेवलपमेंट बैंक के द्वारा 780 मिलियन डॉलर का ऋण दिया जा रहा है। नेक्स्ट बात करेंगे, नौवीं विश्व आयुर्वेद कांग्रेस और आरोग्य एक्सपो का आयोजन कहाँ पे किया गया? तो पणजी में किया गया, जो कि गोवा में है। सुखविंदर सिंह सुक्खू ने किस राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है? तो ये हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री बने हैं, कांग्रेस से जीते हैं, कांग्रेस के ये आ, मतलब मुख्यमंत्री हैं। नेक्स्ट बात करेंगे, कौन सा शहर G twenty development working group जिसे कहते हैं डी डब्ल्यू जी बैठक का मेजबान है? तो ये कौन सा शहर है? तो मुंबई भारत में होगी G twenty development working group की बैठक। नेक्स्ट है, मीजोट्रॉपिक पोलिटा या फिर पटवा जिसे आईयूसीएन रेड लिस्ट में जोड़ा गया है, ये किस प्रजाति से संबंधित है? ये आईयूसीएन की रेड लिस्ट में चला गया अब, तो ये औषधीय पौधा है मीजोट्रोपिस पोलिटा, तो इसको याद रखिएगा किस लिस्ट में है, ये भी पूछा जा सकता है किस लिस्ट में है, तो ये रेड लिस्ट में है। विश्व मृदा दिवस 2022 5 दिसंबर की थीम क्या थी, जो कि 5 दिसंबर को सेलिब्रेट होता है, 2014 से सेलिब्रेट हो रहा है, तो इसकी थीम थी soils where food begins, soils where food begins जो है इसकी थीम थी। भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल फॉर्म कहाँ पर स्थित है? तो ये केरल में स्थित है।
यूनिसेफ दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो 11 दिसंबर को मनाया जाता है। राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस किस दिन मनाया जाता है? 14 दिसंबर को। किस संस्था ने इंटरनेशनल क्लाइमेट क्लब लॉन्च किया है? तो ये जी सेवन के द्वारा, जी सेवन के द्वारा ये क्लाइमेट क्लब जो है लॉन्च किया गया है। इंडिया वाटर समिट का मेजबान शहर कौन सा था? तो नई दिल्ली में ये इंडिया वाटर इम्पैक्ट समिट आयोजित की गई। इसका थीम क्या था? तो restoration and conservation of small river river in a large basin. तो छोटी नदियों को मतलब बचाने के लिए, लार्ज बेसिन में जो छोटी नदियाँ रहती हैं उसको बचाने के लिए ये समिट, इसका थीम रहा था ये इंडियन वाटर इम्पैक्ट समिट का, जो कि नई दिल्ली में आयोजित हुई। नेक्स्ट है यहाँ पर कृषि डिसीजन सपोर्ट सिस्टम यानी कृषि डीएसएस विकसित करने के लिए कृषि मंत्रालय ने किस विभाग के साथ साझेदारी की है? तो अंतरिक्ष विभाग के साथ कृषि मंत्रालय ने साझेदारी की है। यहाँ पर ये डीएसएस का फुल फॉर्म पूछा जा सकता है, डिसीजन सपोर्ट सिस्टम। समावेशी पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए एयरबीएनबी ने किस राज्य सरकार के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो ये गोवा के, गोवा के साथ एयरबीएनबी ने हस्ताक्षर किया है। बेपोरू उरु किस राज्य का प्रमुख उत्पाद है? तो ये केरल का कोझिकोड का ये प्रमुख उत्पाद है, जिसको जीआई टैग देने की बात की जा रही है, बेपोरू उरु। नेक्स्ट है हुरुन 500 रिच लिस्ट में शामिल शीर्ष 100 में शामिल होने वाली केवल दो भारतीय कंपनियां हैं, ये कौन कौन सी? तो रिलायंस इंडस्ट्रीज है जिसका चौंतीसवां नंबर है और टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज यानी टीसीएस है जिसका पैंसठवां नंबर है। तो भारत की तरफ से पहले नंबर पर कौन है? रिलायंस इंडस्ट्रीज, जो कि शीर्ष हंड्रेड में शामिल है। नेक्स्ट बात करेंगे अरब जगत का जो पहला चंद्र रोवर है उसको किसके द्वारा लॉन्च किया गया है अभी? तो यूएई के द्वारा इसे लॉन्च किया गया है, यूएई के द्वारा इसे भेजा जा रहा है। इस चंद्र रोवर का नाम क्या है? तो इसका नाम है राशिद रोवर। राशिद रोवर इसको किसके द्वारा भेजा जा रहा है, किस रॉकेट के द्वारा? तो स्पेस एक्स का जो रॉकेट है फाल्कन नाइन के द्वारा इसे भेजा जा रहा है राशिद रोवर को। नेक्स्ट है यूथ को लैब युवा नवाचार आंदोलन अटल इनोवेशन मिशन और किस संस्थान की एक पहल है? तो ये यूएनडीपी की पहल है। यूएनडीपी युवा आंदोलन नवाचार आंदोलन और अटल इनोवेशन की ये पहल है यूथ को लैब, यूथ को लैब यूएनडीपी की पहल है। जैव विविधता सम्मेलन के लिए पार्टियों का जो सम्मेलन होता है कॉप फिफ्टीन में किस भारतीय पहल को मान्यता दी गई है? तो नमामि गंगे को इसमें मान्यता दी गई है कॉप फिफ्टीन में। नेक्स्ट है यहाँ पर कौन सी company FIH Odisha hockey विश्व पुरुष विश्व कप 2023 की आधिकारिक भागीदार बनी? तो टाटा स्टील के द्वारा इसको स्पॉन्सर किया जाएगा, जो हॉकी होती है विश्व हॉकी, पुरुषों की विश्व हॉकी जो कि उड़ीसा में आयोजित होगी 2023 में। नेक्स्ट बात करते हैं भारत नेपाल संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास सूर्य किरण, ये सूर्य किरण का कौन सा संस्करण था? तो ये सोलहवां संस्करण था, इसका सोलहवां संस्करण आयोजित हुआ। ये कहाँ पे आयोजित हुआ? तो नेपाल आर्मी बैटल स्कूल साल झंडी में आयोजित हुआ, तो ये नेपाल में आयोजित हुआ है, पूरा पूरा पूछा जा सकता है। इंडिया में आयोजित हुआ या नेपाल में? तो नेपाल में आयोजित हुआ। पिछली बार ये पिथौरागढ़ में उत्तराखंड में आयोजित हुआ था। किस स्पेस एजेंसी ने surface water and ocean topography अंतरिक्ष यान लॉन्च किया है? तो नासा के द्वारा इसे लॉन्च किया गया है। पृथ्वी की सतह पर लगभग जितना पानी है सबको ट्रैक करने के लिए इस शॉट को लॉन्च किया गया है नासा के द्वारा, जिसका फुल फॉर्म है surface water and ocean topography. INS Mormugao को, मर्मुगाओ को गोवा मुक्ति दिवस 2022 की पूर्व संध्या पर केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा इसको कमीशन किया गया। इसका निर्माण किसके द्वारा किया गया है? आईएनएस मर्मुगाओ का तो, निर्माण? तो मुंबई के मझगांव डॉक जो डॉक शिपयार्ड लिमिटेड है उसके द्वारा इसका निर्माण किया गया है। मझगांव डॉक शिपयार्ड के शिप बिल्डर्स के द्वारा इसका निर्माण किया गया है, याद रखिएगा, काफ़ी पूछा जाता है ये। कोच्चि और मझगांव में थोड़ा कंफ्यूजन होता है, तो ये मझगांव के द्वारा किया गया है। अल्पसंख्यक अधिकार दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो ये 18 दिसंबर को मनाया गया। नेक्स्ट है, पाणिनि कोड को डिकोड करने वाला एक छात्र है, भारतीय छात्र, पीएचडी का ये छात्र है जिसका नाम है ऋषि राज पोपट। नाम पूछा जा सकता है ऋषि राज पोपट का संबंध किससे है? तो पाणिनि कोड को डिकोड करने वाला ये छात्र है। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय मानव एकता दिवस ये किस दिन मनाया गया? तो ये 20 दिसंबर को मनाया जाता है। Kunming Montreal global diversity framework के जो 23 लक्ष्य हैं जिन्हें दुनिया के किस वर्ष तक, दुनिया को किस वर्ष तक हासिल करने की आवश्यकता है, कब तक इसे पूरा करना है, कुनमिंग मॉन्ट्रियल जो लक्ष्य हैं, 23 लक्ष्य हैं, उसको 2030 तक हमें प्राप्त करना है। नेक्स्ट बात करेंगे, राज्यसभा के इतिहास में उपाध्यक्ष पैनल में शामिल होने वाली पहली मनोनीत सदस्य कौन बनी है? तो मनोनीत सदस्यों को उपाध्यक्ष पैनल में शामिल नहीं किया जाता था, ये पहली ऐसी सदस्य बनी है जो कि उपाध्यक्ष के पैनल में शामिल हुई, इनका नाम है पीटी उषा। इसके अलावा विजय साई रेड्डी को भी इसमें शामिल किया गया है जो कि मनोनीत सदस्य हैं। दो लोग हो गए मनोनीत सदस्य जो कि उपाध्यक्ष के पैनल में हैं, एक तो हो गई पीटी उषा, दूसरे हो गए विजय साई रेड्डी। नेक्स्ट बात करेंगे, किस देश ने बाबा रामदेव की फार्मेसी समेत 16 भारतीय फार्मा कंपनियों को ब्लैकलिस्ट कर दिया है? तो ये नेपाल के द्वारा इसे ब्लैकलिस्ट किया गया है, स्वामी रामदेव की कंपनी को और 16 और कंपनियों को। नेक्स्ट बात करेंगे, एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2023 जिसका आयोजन 28 मार्च से 2 अप्रैल के बीच में होगा, ये कहाँ पे आयोजित, इसका आयोजन किया जाएगा? तो दिल्ली में इसका आयोजन होगा। कौन सा केंद्रीय मंत्रालय एआई पे चर्चा, एआई डायलॉग कार्यक्रम का आयोजन करता है? तो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड आईटी मंत्रालय जो है इसका आयोजन करता है एआई पे चर्चा का। नेक्स्ट है, किसने coal 2022 analysis and forecast forecast to 2025 ये रिपोर्ट जारी की है? तो कोल इंडिया से संबंधित जो, जो ये रिपोर्ट आई है ये अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी के द्वारा जारी की गई है। इसके द्वारा ये भी कहा गया है कि जो शीर्ष देश हैं कोयला उत्पादन में वो भारत और चाइना है। नेक्स्ट बात करेंगे, कल्याणी फोरेस्टा नाम का भारत का पहला ग्रीन स्टील ब्रांड लॉन्च किया गया है। तो किसके द्वारा ग्रीन स्टील ब्रांड लॉन्च किया गया है पहला? तो कल्याणी समूह के द्वारा इसे लॉन्च किया गया है। और ये ग्रीन स्टील क्या होता है? जिसमें किसी भी जीवाश्म का यूज नहीं किया जाता है। नेक्स्ट बात करेंगे, वीर गार्जियन जो 2023 अभ्यास है ये भारत और जापान के बीच में आयोजित होता है। इसका आयोजन इस बार कहाँ पे होगा? तो जापान के हरियाकुरी हवाई अड्डे और इरुमा हवाई अड्डे पर होगा। यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्या है कि जापान में इसका आयोजन किया गया गार्जियन एक्सरसाइज का, भारत में इसका आयोजन नहीं होगा 2023 में। किस प्रकार का कैंसर ह्यूमन पैपिलोमा वायरस के कारण होता है? तो सर्वाइकल कैंसर जो है ह्यूमन पैपिलोमा वायरस के कारण होता है। सोशल स्टॉक एक्सचेंज स्थापित करने के लिए किस संस्थान को सेबी से मंजूरी मिली है? तो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज यानी एनएसई को सोशल स्टॉक एक्सचेंज बनाने के लिए मंजूरी मिल गई है। नेक्स्ट बात करेंगे, हाल ही में लोकसभा में पेश किए गए जन विश्वास विधेयक का उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है व्यापार में आसानी लाना, जिससे आसानी से सभी चीज़ें हो सकें। भारत रत्न जो हमारे अटल बिहारी वाजपेयी का जन्म 2000 जन्म दिवस है 25 दिसंबर को, जो कि सुशासन दिवस के रूप में मनाया जाता है। पहली बार इसे सुशासन दिवस के रूप में कब मनाया गया? तो ये 2014 में पहली बार सुशासन दिवस के रूप में मनाया गया था 25 दिसंबर को। इसके अलावा 25 दिसंबर को ही महामना मदन मोहन मालवीय का भी जन्म दिवस होता है। नेक्स्ट है, सड़क पर रहने वाले बच्चों के पुनर्वास के लिए एक पहल बाल स्नेही बसें, ये किसने शुरू की है, किस राज्य सरकार ने? तो महाराष्ट्र के द्वारा बाल स्नेही बसें को शुरू किया गया है। नेपाल के प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो पुष्प कुमार पुष्प दहल पुष्प कमल दहल प्रचंड जो है नेपाल के प्रधानमंत्री बने हैं। इसके अलावा राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण यानी एनएचएआई के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इनका नाम है संतोष कुमार यादव। नेक्स्ट है, भारतीयों के लिए वीजा मुक्त प्रवेश समाप्त करने वाला यूरोपीय देश कौन सा है? तो यहीं पे वीजा मुक्त प्रवेश होता था, यहाँ से जाके लोग अलग-अलग दूसरे यूरोपीय देशों में भी चले जाते थे, ये समस्या हो रही थी। इसलिए जो है सर्बिया ने जो है भारत का जो वीजा मुक्त प्रवेश था उसको ख़त्म कर दिया है, फ्री वीजा वाली पॉलिसी को यहाँ पे ख़त्म कर दिया गया है सर्बिया के द्वारा। नेक्स्ट है, प्रोजेक्ट वाणी को लागू किया जाएगा ताकि एआई आधारित भाषा मॉडल निर्माण तैयार किया जा सके। तो इसमें कौन-कौन से लोग मिलकर संयुक्त रूप से इसको लॉन्च कर रहे हैं? तो भारतीय विज्ञान संस्थान यानी आईआईएससी, इसके अलावा art park AI and robotics technology park जिसका नाम है फुल फॉर्म। इसके अलावा गूगल के द्वारा सबसे मेन यहाँ पे पार्ट जो है आईआईएससी जो भारतीय विज्ञान संस्थान और गूगल के द्वारा संयुक्त रूप से मिलकर प्रोजेक्ट वाणी को लागू किया जा रहा है, एआई बेस्ड मॉडल को, भाषा आधारित, जिसमें जो है हमारी टोन को भी, हम किस एरिया से संबंधित है हमारी टोन को भी ये पहचान पाए। तो ये सभी चीज़ें इंपॉर्टेंट थी। वीडियो पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। UPPCS का पेड ग्रुप ज्वाइन करने के लिए आप seven three five five four five nine one three five पे व्हाट्सएप करके पूरी डिटेल ले सकते हैं। Thank you so much watching Breaktime Classes.